UPSSSC विज्ञापन संख्या बीस सात दो हज़ार पंद्रह नोटिस जारी। इंटरव्यू लेटर कैसे डाउनलोड करें, दिसंबर से साक्षात्कार शुरू। तो हाँ दोस्तों, आज UPSSSC की तरफ से विज्ञापन संख्या बीस सात दो हज़ार पंद्रह का जो एक नोटिस है वो जारी किया गया है और ये है आपका इंटरव्यू से संबंधित। तो हाँ दोस्तों, दिसंबर से साक्षात्कार शुरू हैं, तो आप लोगों को इंटरव्यू का लेटर जो कैसे डाउनलोड करना है वो हम इस वीडियो में देखेंगे। तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हो UPSSSC की वेबसाइट ओपन है यहाँ पर, और यहाँ से आज जो आपका साक्षात्कार लेटर है वो जारी कर दिया गया है UPSSSC की तरफ से। विज्ञापन संख्या बीस सात दो हज़ार पंद्रह का और किस ट्रेड का है ये मैंने अभी आपके साथ वीडियो शेयर किया ही है। तो कैसे साक्षात्कार का लेटर डाउनलोड करेंगे, तो आपको पता ही है कि एक सौ तिरपन अभ्यर्थी इसके लिए शॉर्टलिस्ट किए गए हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं पच्चीस नवंबर दो हज़ार चौदह, तो यहाँ पर हम क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं कि पूरा यहाँ पे एक पेज ओपन हो गया है और यहाँ पर आप देख सकते हैं हेयर एंड स्किन केयर जो आज जारी हुआ है वो आपका hair and skin care trade का जारी हुआ है। और इससे पहले आपने देखे देख सकते हैं यहाँ पे गवर्नमेंट गवर्नमेंट मिल्क सुपरवाइज़र का यहाँ पर जो आपके इंटरव्यू लेटर थे वो डाउनलोड हुए हैं। और यहाँ पर आपका जो सात दिसंबर दो हज़ार बाईस सॉरी दो हज़ार चौबीस तक ये आपका वैलिड है, क्योंकि सात दिसंबर तक इंटरव्यू है। और जैसे आपके यहाँ पे सत्ताईस नवंबर तक यहाँ पे वैलिड है, क्योंकि मिल्क सुपरवाइज़र का इंटरव्यू सत्ताईस नवंबर तक है। उसके बाद हमको जैसे यहाँ पे आप देखेंगे हेयर एंड स्किन केयर पे, तो हेयर एंड स्किन केयर पे जैसे क्लिक करेंगे तो क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये पूरा जो है लिस्ट ओपन हो गई है। एक सौ तिरपन टोटल एक सौ तिरपन अभ्यर्थी यहाँ पे शॉर्टलिस्ट किए गए हैं और प्रतिवेदन के आधार पर बाद में शॉर्टलिस्ट किए जाएंगे, वो अलग है, फिर बाद में आएंगे वो, लेकिन अभी इनका एक सौ तिरपन अभ्यर्थियों का पूरा यहाँ पे डाटा आप देख सकते हैं। उसके बाद जैसे किसी का भी यहाँ पे चेक करना है, सॉरी डाउनलोड करना है इंटरव्यू लेटर, तो किसी का भी यहाँ पर रजिस्ट्रेशन नंबर आप देख सकते हैं। रजिस्ट्रेशन नंबर जैसे हमने यहाँ पे क्लिक कर दिया, क्लिक करने के बाद यहाँ पे ये पूरी डिटेल आपकी ओपन हो जाएगी और डिटेल ओपन होने के बाद आपको यहाँ पे रजिस्ट्रेशन नंबर ऑलरेडी आपका आ जाएगा जैसे आप वहाँ पे क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पे आप आपको, आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ और यहाँ पे जेंडर, उसके बाद यहाँ पे आप वेरिफिकेशन कोड डालकर डाउनलोड इंटरव्यू लेटर पे क्लिक कर देंगे। तो यहीं इसी के बाद आपको फीस पेमेंट का ऑप्शन आएगा और फीस पेमेंट करने के बाद आपका जो लेट जो आपका इंटरव्यू लेटर है वो आपका डाउनलोड हो जाएगा। उसके अलावा यहाँ पर आप देख सकते हैं अगर आप आपने शुल्क जमा कर दिया है और पेमेंट डिटेल्स को अपडेट नहीं कर पाए हैं तो आपको एक दो दिन तक इंतजार करना पड़ सकता है, जब तक कि बैंक के सर्वर से आयोग के सर्वर पर आपके पेमेंट डिटेल को अपडेट ना कर लिया जाए। इसके बाद आप इंटरव्यू लेटर डाउनलोड कर सकते हैं। तो ध्यान देना है आपको, कृपया इंटरव्यू फीस के लिए रजिस्ट्रेशन संख्या पर एक से अधिक बार फीस भुगतान ना करें। एक बार ही आपको फीस का भुगतान करना है। अगर आपको अपडेट नहीं कर पाए हैं तो उसके लिए आपको थोड़ा सा इंतजार करना पड़ेगा। तो इस तरीके से आप अपना जो इंटरव्यू लेटर है वो आप डाउनलोड कर सकते हैं।